नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं बिहार की अब तक की बड़ी खबरों को। सरकारी नौकरी के लिए बिहार के आईटीआई में तीन हजार पदों पर होगी नियुक्तियां। सरकारी नौकरी की इच्छा रखने वाले सभी युवाओं के लिए अहम सूचना। राज्य सरकार ने आईटीआई के लिए तीन हजार पच्चीस से अधिक पदों के सृजन तैयार किया है, जिसमें श्रम विभाग के पदों के सृजन को लेकर गाइडलाइन भी जारी कर दी गई है। बहुत जल्द इन पदों पर नियुक्ति प्रक्रिया की शुरुआत कर दी जाएगी। श्रम विभाग के वरीय अधिकारियों ने इस बात की जानकारी दी है। साथ ही यह भी बताया है कि राज्य भर में आईटीआई की संख्या पहले बहुत कम थी, लेकिन पिछले पंद्रह साल में सरकारी आईटीआई की संख्या तीन गुना तक ज्यादा बढ़ गई है और पद सृजित किए जा चुके हैं। इन पदों के सरकार को एक हजार साल में साठ करोड़ खर्च करना पड़ रहा है, जिसके लिए सभी अभ्यर्थी अपने इच्छानुसार विभिन्न पदों पर आवेदन भर सकते हैं। SPSinglaAgency को MahatmaGandhiSetu के समानांतर बनाने वाले पुल का मिला टेंडर। Patna के गांधी सेतु के समानांतर बनने वाले पुल फोर लेन के निर्माण के लिए संशय की स्थिति अब समाप्त हो गई है, जिसके निर्माण को लेकर कई एजेंसियों ने टेंडर भरा था, लेकिन केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय ने इस नए पुल का टेंडर एसपी सिंगला को सौंप दिया है। खास बात यह है कि पुल के निर्माण पर अनुमानित खर्च से पच्चीस फीसदी कम रेट पर यह टेंडर फाइनल किया गया है। SPSingla कंपनी ने कहा है कि वो साढ़े तीन साल में इस पुल का निर्माण पूरी तरीके से कर लेगी। करीब दो हजार नौ सौ सत्ताईस करोड़ की लागत में चौदह दशमलव पाँच शून्य किलोमीटर इस अप्रोच का निर्माण अक्टूबर में शुरू होने की उम्मीद जताई जा रही है, जिसके बाद मार्च दो हजार चौबीस में इसके पूरा होने की संभावना जताई गई है। Patna के एक महत्वपूर्ण इलाके में जमीन के सर्कल रेट में हुई बढ़ोतरी। Patna में एक बड़े इलाके में जमीन की कीमत जल्द ही आसमान छूने वाली है। राजधानी के R block Digha six lane highway के किनारे जमीन की सर्कल रेट बढ़ाई जाएगी। तब से इस सड़क के किनारे आवासीय श्रेणी में जमीन पर रखा गया था, लेकिन जल्द ही इसे बदलकर व्यावसायिक श्रेणी में लाने की तैयारी शुरू कर दी गई है, जिसके बाद जिला प्रशासन इसकी तैयारी में लगातार जुड़ा हुआ है। जिला प्रशासन के अधिकारियों की माने तो R block Digha railway line होने के दौरान इस इलाके में व्यावसायिक गतिविधियां नहीं थी, लेकिन सिक्स लेन सड़क के निर्माण के बाद व्यावसायिक गतिविधियां बढ़ने वाली हैं। इसी को ध्यान में रखते हुए अब सर्कल रेट बढ़ाने की तैयारी हो रही है। फिलहाल यहाँ के सर्कल रेट तकरीबन पचास लाख रुपए प्रति कट्ठा है और व्यावसायिक की श्रेणी में आने के बाद यह पंचानवे लाख प्रति कट्ठा हो जाएगी। वार्ड में पानी की निगरानी करने वालों पर अब हर महीने मिलने वाले वार्षिक अनुदान की राशि बढ़ी। मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने इस बात की घोषणा की है। साथ ही यह भी बताया है कि अब क्रियान्वयन एवं प्रबंधन समिति द्वारा वार्षिक अनुदान को एक हजार से बढ़ाकर दो हजार प्रतिमाह कर दिया गया है। मिली जानकारी के अनुसार मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने लोक स्वास्थ्य अभियंत्रण विभाग, नगर विकास एवं पंचायती राज्य के तैंतीस हजार सात सौ सोलह दशमलव पाँच एक करोड़ रुपए के हर घर नल का जल और पक्की नाली गली योजना की शुरुआत करने के दौरान उक्त बातें कही हैं। बीते दिन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए आयोजित इस कार्यक्रम में उन्होंने ऐलान किया है कि पानी आपूर्ति की देखरेख करने वाले वार्ड सदस्यों की हर महीने पाँच सौ से बदलकर एक हजार रुपए दिए जाएंगे। इसके साथ ही उन्होंने इशारों इशारों में चुनावी बात भी कही और मौजूदा मुखिया से कहा है कि वो समय आ गया है कि अब अपना काम शुरू कर सकते हैं। कुछ लोग सिर्फ बोलने का काम कर रहे हैं, लोगों को भटकाने की कोशिश करेंगे, लेकिन आप लोग भूलिएगा नहीं। SushantSinghRajput के मामले में Rhea Chakraborty की पॉलीग्राफी टेस्ट करवा सकती है CBI. SushantSinghRajput के मामले में लगातार CBI तहकीकात कर रही है। वहीं अब मिली जानकारी के अनुसार SushantSinghRajput की कथित गर्लफ्रेंड Rhea Chakraborty को पूछताछ के लिए डीआरडीओ गेस्ट हाउस बुलाया गया है, जहां उनसे पूछताछ की जा रही है। वहीं उस पूरे मामले में Rhea Chakraborty का polygraph test करवाने की खबर भी सामने आई है। Rhea Chakraborty ने गुरुवार को CBI की टीम में दस घंटे लगातार पूछताछ के दौरान बातचीत हुई और जवाब दिए हैं। इसमें कई राउंड की पूछताछ के बाद अब खबर यह आ रही है कि CBI रिया का polygraph test करने वाली है। हालांकि इसके लिए CBI को कोर्ट से इजाजत लेनी होगी, साथ ही इसके लिए Rhea Chakraborty से भी बातचीत करनी होगी। SushantSinghRajput के बारे में Rhea Chakraborty के साथ साथ लगातार उनके फ्लैट में सिद्धार्थ पिठानी कुक समेत सीए से भी बातचीत जारी है। राजद कार्यकर्ताओं को बेसब्री से है LaluPrasadYadav का इंतजार। आगामी विधानसभा चुनाव के पहले राजद कार्यकर्ताओं को अब LaluPrasadYadav का इंतजार जोर शोर से है। वहीं राजद नेता मृत्युंजय तिवारी ने LaluPrasadYadav की कमी का जिक्र करते हुए कहा कि तेजस्वी पांच साल में ही बीस साल का अनुभव प्राप्त कर चुके हैं। पूरे महागठबंधन की जिम्मेदारी तेजस्वी के कंधों पर है, फिर भी पार्टी को LaluPrasadYadav का इंतजार है। आपको बता दें, LaluPrasadYadav पिछला लोकसभा चुनाव के दौरान सलाखों के पीछे थे। उस दौरान तेजस्वी को न सिर्फ पार्टी की बल्कि महागठबंधन की जिम्मेदारी भी मिली थी, लेकिन पिछले साल लोकसभा चुनाव में पार्टी का और महागठबंधन का जो हाल हुआ था वो किसी से भी छुपा नहीं है। ऐसे में महागठबंधन नेता चाह रहे हैं कि राजद के वरिष्ठ नेता सभी के दिल में यही आशंका है कि एक बार LaluPrasadYadav खुलकर सामने आ जाए। वहीं पार्टी में टिकट के दावेदार भी कह रहे हैं कि उन्हें बेसब्री से LaluPrasadYadav का इंतजार है। Nalanda, Nawada और Gaya में जल्द पहुंचेगा गंगा जल। Nalanda, Nawada, Gaya में गंगा जल पहुंचाने की तैयारी जोर शोर से हो रही है। गंगा नदी का जल मोकामा के हाथीदा और नालंदा के घोड़ा कटोरा लाने के 2836 करोड़ में गंगा उद्धव योजना का काम लगातार जारी है। वहीं इस योजना की प्रगति को लेकर इसका निरीक्षण करने मुख्यमंत्री Nitish Kumar नालंदा पहुंचने वाले हैं। इसके साथ ही वे वाटर स्टोरेज टैंक का भी शिलान्यास करने वाले हैं। मेरी जानकारी के अनुसार नालंदा के साथ ही नवादा और Gaya जिले के लोगों को भी योजना का लाभ मिलने की बात कही गई है। मोकामा से पाइपलाइन के सहारे गंगा जल पहले नालंदा के घोड़ा कटोरा गंगा जल पहुंचेगा, जिसके बाद नवादा और Gaya में भी इसे पहुंचाया जाएगा। आपको बता दें, मुख्यमंत्री Nitish Kumar के इस योजना के तहत तीनों शहरों में गंगा जल पहुंचाने की मुहिम तेज हो गई है। September के पहले सप्ताह में कई रूट पे ट्रेनों का परिचालन हो सकता है शुरू। Covid 19 के बीच ट्रेन पर सवारी करने वाले यात्रियों के लिए खुशखबरी। Patna Gaya समेत मोकामा बिहटा Patna मुगलसराय रेलखंड पर कई ट्रेनों के परिचालन की प्रक्रिया शुरू हो सकती है। मिली जानकारी के अनुसार पूर्व मध्य रेलवे ने इसको लेकर राज्य सरकार को प्रस्ताव भेजा था। संभावना जताई जा रही है कि September के पहले हफ्ते में ट्रेन चलाई जा सकती है। शुक्रवार को दानापुर रेल मंडल के डीआरएम सुनील कुमार ने इस बात की जानकारी दी है। साथ ही यह भी बताया है कि मेमू पैसेंजर ट्रेन के साथ साथ एक्सप्रेस ट्रेन की संख्या बढ़ाने का प्रस्ताव भेजा गया है। एक्सप्रेस ट्रेन में दिन प्रतिदिन यात्रियों की संख्या बढ़ रही है, जिससे राजेंद्र नगर टर्मिनल Patna जंक्शन पर यात्रियों का दबाव अधिक हो रहा है। इसी को देखते हुए पूर्व मध्य रेल की तरफ से 10 एक्सप्रेस ट्रेन के परिचालन का प्रस्ताव रेलवे बोर्ड को भेजा गया है। TejashwiYadav ने सत्ता में आने के बाद आर्थिक न्याय करने का किया ऐलान। नेता प्रतिपक्ष TejashwiYadav ने एक बार फिर से नीतीश सरकार को निशाने पर लिया है, जिसके तहत उन्होंने बिहार से जुड़े तमाम परेशानियों को लेकर सवाल किया है, जिसकी अनदेखी सरकार की तरफ से लगातार की जा रही है। TejashwiYadav ने साफ कहा है कि इस बार हमारी सरकार बनेगी और हम LaluPrasadYadav की तरह सामाजिक न्याय के साथ साथ आर्थिक न्याय भी करेंगे। उन्होंने अपने पिता LaluPrasadYadav के शासनकाल का जिक्र करते हुए कहा कि उन्होंने सूबे में सामाजिक न्याय किया था। हम भरोसा दिलाते हैं कि यदि हमारी सरकार बनी तो हम सामाजिक न्याय के साथ साथ आर्थिक न्याय भी करेंगे। वर्तमान सरकार की तरह सिर्फ घर में छिपने का काम नहीं करेंगे। खेल दिवस के दिन Dakbangla चौराहे पर खिलाड़ियों का दिखा विरोध। आज आज खेल दिवस के मौके पर खिलाड़ियों ने राजधानी के Dakbangla चौराहे पर खूब विरोध किया है। खिलाड़ियों ने सरकार से खेल व्यवस्था दुरुस्त करने और छह साल से बंद पड़े नियुक्ति प्रक्रिया को फिर से शुरू करने की मांग की है। आपको बता दें, पहले ही बिहार प्लेयर्स एसोसिएशन के अध्यक्ष ने कहा था कि सरकार खेल दिवस के दिन खिलाड़ियों का खाना पूर्ति के लिए सम्मानित तो करती है, लेकिन जो भी घोषणा पहले होती थी उसे जमीन पर पूरा काम नहीं किया गया है। उसमें छह साल में सरकारी नौकरी के खिलाड़ियों की नियुक्ति प्रक्रिया पूरी तरीके से बंद है। क्यों बंद है, सरकार ने आज तक जवाब देना सही नहीं समझा है। या माननीय मुख्यमंत्री जी एवं मुख्यमंत्री जी का ड्रीम प्रोजेक्ट कहा जाता है, उसका ये हाल है तो बाकी का भगवान भरोसे ही होगा। जब सरकार की योजना है कि हर साल लगभग हर खेल में पांच खिलाड़ियों की नियुक्ति की जाएगी और फिर दो हज़ार चौदह पंद्रह में जो विज्ञापन निकाली उसमें आवेदन करने के वाले खिलाड़ियों को अभी तक छह साल से क्यों लटका कर रखा गया है। चुनाव आयोग ने नौ जिलों के स्वीप प्लान को किया खारिज। नौ जिलों द्वारा स्वीप प्लान की घोषणा के बाद आयोग ने इन नौ जिलों द्वारा पेश किए गए प्लान को खारिज कर दिया है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, चुनाव आयोग के निर्देश पर सत्ताईस जिलों ने अपने प्लान प्रस्तुत किया था, जिसमें से नौ जिलों के प्लान को कैंप सर्वे के नतीजे को शामिल नहीं किए जाने पर खारिज कर दिया गया है। मुख्य निर्वाचन अधिकारी एच श्रीनिवासन ने उन सभी जिलों को फिर से स्वीप प्लान बनाने को भेजने का निर्देश दिया है और कहा गया है कि यह प्लान इस तरह बनाया जाना चाहिए जिसमें जिसमें कैप सर्वे 2019 के नतीजों पर आगे के प्रयास दृष्टिगोचर हो। चुनाव आयोग बिहार विधानसभा चुनाव से पूर्व मतदाता जागरूकता मुहिम को लेकर चिंतित है। कैंप सर्वे 2019 में नतीजे ने उसे और ज्यादा चिंतित कर दिया है। इस सर्वे में आए नतीजे के आधार पर ही इस बार मतदाता जागरूकता कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा ताकि विधानसभा चुनाव में गिरते वोटिंग प्रतिशत को रोका जा सके। पिछला सर्वे इस बात की जानकारी प्राप्त हुई थी, जिससे यह पता चला था कि राज्य में वोटिंग प्रतिशत कम क्यों हो रही है, क्योंकि चुनाव आयोग चुनाव में ज्यादा से ज्यादा मतदाताओं की भागीदारी चाहता है, इसलिए नौ जिलों के स्वीप प्लान को फिलहाल खारिज कर दिया गया है। Patna में Covid 19 संक्रमित मरीजों की संख्या बीस हजार के पार। बिहार में Covid 19 के बेलगाम मामलों की बढ़ोतरी हो रही है। वहीं सबसे ज्यादा हालात राजधानी Patna के खराब है। Patna में शुक्रवार को मिले तीन सौ से ज्यादा नए मामलों के साथ ही बीस हजार छियानवे प्रभावितों की संख्या पहुंच गई है। वहीं सत्रह हजार चार सौ लोग Covid 19 संक्रमण से ठीक होकर घर वापस लौट चुके हैं। मरीजों के ठीक होने की रिकवरी दर बढ़कर के सत्तासी प्रतिशत हो चुकी है। वाम दलों ने राजद को सौंपी सीटों की डिमांड वाली चिट्ठी। आगामी विधानसभा चुनाव को ध्यान में रखते हुए जहां कुछ दिनों पहले वाम दलों ने महागठबंधन के साथ हाथ मिलाया था, वहीं दूसरी तरफ आज वाम दलों की तरफ से सीट शेयरिंग को लेकर के चिट्ठी राजद को सौंप दी गई है। मिली जानकारी के अनुसार लेफ्ट पार्टीज की तरफ से चुनावी मैदान में उतरने वाली सीटों की जानकारी राजद को दे दी गई है। बंद लिफाफे में राजद को डिमांड वाली सूची देने के बाद कयासों का दौर शुरू हो गया है कि आखिर वाम दलों को महागठबंधन में कितने सीट मिलेंगे। जीतन राम मांझी महागठबंधन से भले ही अलग हो गया हो, लेकिन महागठबंधन का आकार कम होने के बजाय बढ़ता जा रहा है। वाम दलों के साथ राजद भी लगातार चुनावी तैयारियां कर रही है। हालांकि अभी अधिकारियों की तरफ से इस बात की जानकारी नहीं मिली है कि आखिर वाम दलों ने कितनी सीट की मांग की है। वहीं वाम दलों के आ जाने से अब TejashwiYadav और कन्हैया कुमार के भी एक मंच साझा करने की उम्मीद जताई जा रही है। Chennai Super kings को लगा करारा झटका। जहां Chennai Super kings ने कई सदस्य Covid 19 प्रभावित पाए गए थे, वहीं दूसरी तरफ Chennai Super kings को एक और करारा झटका लगा है। आधिकारिक सूत्रों की माने तो सुरेश रैना इस साल आईपीएल 2020 के पूरे सीजन से बाहर कर दिए गए हैं, जिसकी जानकारी Chennai Super kings के अधिकारी की वेबसाइट से साझा की गई। जहां Chennai Super kings के कई सदस्य Covid 19 प्रभावित पाए गए थे, वहीं अब Chennai Super kings को एक और करारा झटका लगा है। आधिकारिक सूत्रों के अनुसार सुरेश रैना इस साल आईपीएल 2020 के पूरे सीजन से बाहर कर दिए गए हैं, जिसकी जानकारी Chennai Super kings के आधिकारिक वेबसाइट से साझा की गई है। Chennai Super kings के ट्वीट करके इस बात की जानकारी दी और बताया है कि Chennai Super kings की तरफ से सुरेश रैना निजी कारणों से यूएई से भारत लौट आए हैं और आईपीएल 2020 के लिए उपलब्ध नहीं होंगे। सुरेश रैना के आईपीएल 2020 में अपना नाम वापस लेने के बाद चेन्नई के लिए मुश्किलें बढ़ गई हैं, क्योंकि सुरेश रैना न केवल एक मैच विजेता खिलाड़ी हैं बल्कि वो इस टीम के उप कप्तान भी थे, जो धोनी के अनुपस्थिति में टीम को संभालने का काम करते थे। वहीं अब सुरेश रैना के मैच से बाहर जाने के बाद CSK की परेशानी काफी ज्यादा बढ़ गई है। भारत में बीते 24 घंटे में मिले छिहत्तर हजार से ज्यादा मामले। भारत में Covid 19 प्रभावितों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार बीते 24 घंटे में छिहत्तर हजार चार सौ बहत्तर नए मामलों की पुष्टि की गई है, जिसके बाद संक्रमितों की संख्या चौंतीस लाख तिरसठ हजार नौ सौ बहत्तर पर पहुंच गई है। पिछले चौबीस घंटे में एक हजार इक्कीस लोगों की जान जा चुकी है और साथ ही कुल मिलाकर जान गंवाने वालों की संख्या बासठ हजार पाँच सौ पचास पर पहुंच गई है। वहीं Covid 19 की वजह से रिकवरी दर की बात करें तो इसमें स्वास्थ्य विभाग की तरफ से साझा किए गए आंकड़ों के अनुसार छिहत्तर दशमलव चार सात प्रतिशत पर रिकवरी दर पहुंच चुकी है। वहीं पॉजिटिविटी रेट आठ दशमलव दो तीन प्रतिशत पर है। देश के लगभग सभी राज्यों में कोरोना संक्रमित आ रहे हैं। कई राज्य ऐसे भी हैं जहां इस वक्त Covid 19 से मुक्त हो चुके हैं, लेकिन प्रवासियों के राज्य में दाखिल होने से वो फिर से संक्रमण की जद में आ रहे हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार आयोजित होने वाली आईपीएल मैच में सुरेश रैना के मैच से बाहर होने के बाद Chennai Super kings के मैच पर कोई असर देखने को मिलेगा या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। बिहार की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।